हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ पोलीकैप कैप्सूल के बारे में। आज हम बात करेंगे कि इसके फ़ायदे क्या हैं, इसे कब एवं कैसे इस्तेमाल करनी चाहिए, इसके इस्तेमाल के दौरान कौन कौन से सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए, यह किस प्रकार काम करता है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं। तो चलिए आज हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो बने रहें हमारे इस चैनल पे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि हम आपके लिए इसी प्रकार की और वीडियो लेकर आते रहें। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके कंपनी के बारे में। तो इसे कैडिला फार्मास्यूटिकल्स कंपनी ने बनाती है, जो बहुत ही अच्छी कंपनी है। और अब बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में कि इसमें कौन कौन से कंटेंट मिले हुए हैं। तो इसमें सिमवास्टेटिन बीस एम जी, रेमिप्रिल पाँच एम जी, एटेनोलोल पचास एम जी, हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड बारह पॉइंट पाँच एम जी और एस्पिरिन सौ एम जी मिला हुआ है। और अब बात करते हैं इसके एम आर पी के बारे में। तो इसका एम आर पी चार सौ बाईस रुपया साठ पैसा है, जो पंद्रह कैप्सूल के एक स्ट्रिप में आता है। और Polycap कैप्सूल डॉक्टर के पर्ची से मिलने वाली दवा है। और अब बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो इसका मुख्य इस्तेमाल high blood pressure, heart attack से बचाव एवं स्ट्रोक और हार्ट फेल के इलाज में किया जाता है और दिल का दौरा पड़ने के बाद भी इसे दिया जा सकता है। और अब बात करते हैं इसे कब एवं कैसे इस्तेमाल करनी चाहिए। तो पोलीकैप कैप्सूल को अकेले या अन्य दवाओं के साथ में भी दिया जा सकता है। इसे खाली पेट या भोजन के साथ लिया जा सकता है। बेहतर यह होगा कि इसे सुबह के समय में लिया जाए, ताकि रात में बार बार पेशाब आने की समस्या से बचा जा सके। अधिक फ़ायदे के लिए इस दवा को प्रत्येक दिन एक ही समय पे लेना चाहिए। अगर आपको बेहतर महसूस होने लगा हो या फिर भले ही आपका ब्लड प्रेशर, हार्ट अटैक और स्ट्रोक का खतरा कम हो जाता हो तो भी इसे अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए अवधि तक नियमित रूप से लेना ज़रूरी होता है। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा का कोई खुराक न छोड़ें और इलाज का पूरा कोर्स ख़त्म करें। इस दवा का इस्तेमाल अपने डॉक्टर के सलाह के बाद ही करें, क्योंकि आपके डॉक्टर पेशेंट की स्थिति एवं बॉडी वेट के हिसाब से दवा का सही खुराक निर्धारित करते हैं। और इसमें यह भी दिखाया गया है कि इस कैप्सूल को पहला दिन, इस कैप्सूल को दूसरा दिन और इस कैप्सूल को तीसरा दिन, इस कैप्सूल को चौथा दिन, इसी प्रकार से पंद्रह दिन का डोज इसमें दिखाया गया है। और अब बात करते हैं इसके सावधानियों के बारे में कि इसके इस्तेमाल के दौरान कौन कौन से सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए। तो अगर आपको किडनी या लीवर से संबंधित कोई बीमारी है तो इस दवा का सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। गर्भवती महिलाएँ और स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। आप अपने जीवन शैली में कुछ बदलाव करके भी अपने ब्लड प्रेशर, हार्ट अटैक और स्ट्रोक का खतरा कम कर सकते हैं। जैसे नियमित रूप से एक्सरसाइज करके, वज़न कम करके, धूम्रपान बंद करके, शराब के सेवन में कमी करके और अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार खाने में नमक की मात्रा को कम करके इन सभी समस्याओं पर नियंत्रण पा सकते हैं। और अब बात करते हैं, यह किस प्रकार काम करता है। तो Polycap कैप्सूल पाँच दवाओं का मिश्रण है, जिसमें ब्लड प्रेशर को कम करने की तीन दवाएँ हैं, जैसे रेमिप्रिल, एटेनोलोल और हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड। लिपिड को कम करने वाली एक दवा है सिमवास्टेटिन और एंटीप्लेटलेट दवा एस्पिरिन शामिल है। साथ में वे रक्त वाहिकाओं को रिलैक्स करके ब्लड प्रेशर को कम करता है। खराब कोलेस्ट्रॉल एलडीएल की को कम करके कोलेस्ट्रॉल लेवल को अनुकूल बनाता है और हानिकारक रक्त थक्के प्लेटलेट एग्रीगेशन के निर्माण को कम करता है। यह दिल की बीमारी और स्ट्रोक को जोखिम को कम करता है। और अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इस दवा को सही तरीके से एवं सही खुराक में लिया जाए तो इसका साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम देखे जाते हैं, जैसे सुस्ती आना, थकान, कब्ज, खांसी इत्यादि इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ।